कृषि उत्पन्न बाजार समिति एपीएमसी में चुनाव चिन्ह का बंटवारा हो गया है। चुनाव चिन्ह के बंटवारे के साथ ही यह भी स्पष्ट हो गया कि यहाँ पर लड़ाई दो पैनल के बीच होने जा रही है। केदार समर्थित पैनल को कबबशी चुनाव चिन्ह दिया गया है, जबकि बीजेपी समर्थित उम्मीदवारों के लिए अलमारी चिन्ह दिया गया है। आड़तिया व्यापारी वर्ग में एक उम्मीदवार का मामला हाईकोर्ट पहुंच गया है, जिसके कारण केदार गुट के उम्मीदवारों को अलग अलग चुनाव चिन्ह दिया गया है।
कृषि उत्पन्न बाजार समिति की चुनाव 23 अक्टूबर को होने जा रहा है। उम्मीदवार अब अपने अपने दल की प्रतिष्ठा बचाने के लिए मैदान में कूद गए हैं। कलमना एपीएमसी चुनाव के पूर्व हिंगना, कलेश्वर, काटोल, सावनेर, नरखेड़ आदि एपीएमसी चुनाव में बीजेपी एवं अन्य दलों ने इक्के दुक्के पदों में सेंध लगाने में सफलता प्राप्त की थी, जिसके कारण इनके हौसले बढ़े हुए हैं। हालांकि ग्रामीण भागों में सुनील केदार ने अकेले दम पर चुनाव जीतकर स्पष्ट संकेत दिया है कि कलमना में पद छीनना आसान नहीं होगा। आड़तिया व्यापारी वर्ग में भाजपा की दावेदारी पेश कर रहे पराते ने सेनाड़ के खिलाफ उच्च न्यायालय में याचिका दायर की है, जिसके कारण पेंच फंस गया है। इस मामले की सुनवाई 20 अक्टूबर को होनी है। कोर्ट में मामले को देखते हुए केदार गुट ने मैदान में दो की जगह तीन उम्मीदवार उतारे हैं। हालांकि इन्हें पैनल का चुनाव चिन्ह नहीं दिया गया है। माना जा रहा है कि अगर सेना को अदालत चुनाव लड़ने से रोकती है तो डमी कैंडिडेट को मैदान में उतार दिया जाएगा और उसे केदार अपना समर्थन दे देंगे। इस बीच प्रकाश वाधवानी का रास्ता साफ दिखाई दे रहा है। केदार गुट से वे एकमात्र उम्मीदवार दिखाई दे रहे हैं जिनका रास्ता पूरी तरह से साफ हो चुका है। हालांकि चुनाव जीतने के लिए उन्हें भी एड़ी चोटी का जोर लगाना होगा। बीजेपी की कोशिश है कि इसी वर्ग की सीट में सेंध लगाई जाए और अपना एक दो सदस्यों को एपीएमसी कार्यकारिणी में प्रवेश दिलाया जाए। व्यापारी आड़तिया वर्ग प्रतिष्ठा की बात हो गई है और दोनों ही दल जोरदार घेराबंदी करने में जुटे हुए हैं।